इंडियन प्रीमेर लीग यानि IPL 2025 का सीजन भले ही अभी दूर हो लेकिन टीमों ने अपनी तयारी शुरू कर दी है इसी वीच खबर है कि जल्द ही भारतिय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानि BCCI की तरफ से रिटेंशन पॉलिसी जारी कर दी जाएगी मगर टीमों ने अपने सपोर्ट स्टाफ को और भी मजबूती देने का काम किया है अब कोलकाता नाइट राइडर्स और चन्नाई सुपर किंग्स को लेकर खबर सामने आ रही है KKR ने अपने नए मिन्टॉर का ऐलान कर दिया है आपको बता दें कि हो सकता है कि ये CSK फैंस के लिए हलका सा जटका देने वाली खबर हो जानकारी के लिए बता दें कि IPL की मौजूदा चैंपियन टीम KKR यानी कोलकाता नाइट राइडर्स ने अपने नए मिन्टॉर का ऐलान कर दिया है कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से कहा गया है कि वेस्ट इंडीस के धाकड खिलाडियों में से एक ड्वेन ब्रेवो अब उनके नए मिन्टॉर होंगे आपको बता दें कि इससे पहले ड्वेन ब्रेवो चन्नाई सुपर किंग्स की टीम के साथ जुड़े हुए थे वो टीम के लिए खेल भी चुके हैं पिछले कुछ सीजन से वो गेंदवाजी सलाहकार की भूमिका निभा रहे थे ड्वेन ब्रेवो एक ऐसे खिलाडी हैं जो मुंबई और सीएसके दोनों टीमों के लिए खेल चुके हैं वो चन्नाई सुपर किंग्स की टीम के लिए आईपेल जीतने वाले खिलाडियों में शुमार है आपको बता दें कि वो साल 2011 से लगातार चन्नाई सुपर किंग्स की टीम के साथ नजर आ रहे थे लेकिन अब उनकी जर्सी का रंग बदल जाएगा अब इस ख़वर के बाद केके आर को फाइदा और सीएसके की टीम को नुकसान हो सकता है दरसल केके आर के मेंटॉर की भूमिका उससे पहले गौतम गंभीर निभा रहे थे लेकिन अब वो भारतिय टीम के हेड कोच है उनकी जाने के बाद सहें कोलकाता नाइट राइडर्स को किसी ऐसे दिगज खिलाड़ी की तलाश थी जिसका आईपिल में अच्छा खासा अनुभा वो अब ये तलाश डूएन ब्रेवो पर जाकर खत्म हो रही है डूएन ब्रेवो का केके आर में जाना जहां कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम के लिए फाइदमंद साबित हो सकता है वहीं CSK को इससे नुकसान हो सकता है अब देखना होगा कि चनई सूपर किंग्स डूएन ब्रेवो की जगा किसे अपने साथ जोडने का काम करती है आपको बता दें कि वेस्ट इंडीस के डूएन ब्रेवो का क्रिकेट करियर काफी शांदार रहा है पांच बार के CPL विजेता ब्रेवो ने ट्रिनबागो नाइट राइडर्स के साथ अपने तीन खिताब जीते जिससे उन्हें साल 2017 और साल 2018 में लगाता ट्रॉफी मिली और फिर साल 2021 में सेंट किट्स और नेविस पैट्रियर्ड्स को सिल्वर वेर दिलाने में मदद मिली डूएन ब्रेवो बीबील और पीएसल जैसे भी लीग खेल चुके हैं इससे पहले उन्होंने टी 20 क्रिकेट में सन्यास का ऐलान किया था ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहें पंजाबकेसरी.com साथ ही कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दे